पूरप शहरी विकास मंत्री सुधीर शर्मा ने परदेश सरकार द्वारा घोशित बजट को एक छलावा करार दिया है पतरकार वारता में सुधीर शर्मा ने कहा कि सरकार ने बहुत सी योजनाओं की घोशना तो कर दी है लेकिन इसके लिए धन कहां से उपलब्द होगा ये कहीं जिकर नहीं किया है जब परदेश की आर्थिक हालत ठीक नहीं है तो जोर परदेश की आर्थविवस्ता पर दिया जाना चाहिए था सुधीर शर्मा ने परदेश सरकार के अब तक के कारेकाल पर भी निराश चाहिए की है उनका कहना है कि सरकार धरातल पर कोई काम नहीं कर रही है पिछली सरकार द्वारा शुरू किये गे विकास कारे भी थम कर रह गए है वहीं धरमशाला में कॉंग्रेस के अलग-अलग गुठ होने के सवाल पर सुधिय शॉयमन ने कहा कि सभी पार्टी का काम कर रहे हैं और प्रतिस परदा हो तो सभी में उर्जा बनी रहती है उसको पढ़ कर कैसे लगता है कि सरकार जो है वो पूरी तरह से दिशाहीन है और जिस तरह से आखड़े दिएगे हैं जिस सरकार के पास स्वयम तिस अंसाधिनों की कमी है वो किस परकार से उस धिमराज्शी को अरजित करेगी जिन प्रियोजनाओं और योजनाओं के बारे में उन्होंने उस बजेट में बताया है और उसके साथ आपको मैं ये कहना चाहूँगा और सरकार को भी मैं पूछना चाहूँगा कि जो पिछली सरकार के समय में कुछ एक प्रोजेक्ट्स थे जैसे की ADB फंडिट प्रोजेक्ट है हमारा उसकी जो दूसरी किष्टी के ये सच है कि वो लगवग 1900 करूर की जो किष्टानी थी उसके उपर जो है वो डिपार्टमेंट और एकनोमिक अफेस ने बीए ने चित्ती लिखके इसलिए रोक लगा दी कि प्रदेश सरकार जो है अभी तक की जो धनाशी ADB से आई थी उसको खर्च नहीं कर पाई और वो इसलिए खर्च नहीं कर पाई क्यूंकि जगा जगा इनके लोगों ने जा करके जिस प्रारूप को ADB ने तयार किया था उनके जो कंसल्टेंट और आर्किटेक्ट थे जिस तरह से उनने तयार किया था उनने उसको बदलने का प्रयास किया इसी तरह से प्रदेश के जुड़े हुए जितने मसले आप गजल के हवायदे को ले लिजिए सरकार को यहीं पता नहीं है कि अपने संसाधन कितने लगाने हैं के इंदर से किसी अपने अजेंसी सी का फंडिंग लेनी है अगर मौपजा मिरना है तो उसके उपर कौन सा फेक थो सबस्द्स उर्प करो रुपेया तब लिजिया गया तो यह वही सौ है या अन्ने सो आया और सो यह आए तो क्या सो सो दोनों समार्ट सीची शेरों के लिए आया है और धरनशाला समार्ट सीटी का तो जो पैसा था, वो समार्ट सीटी की जो गाइड लाइन्स ने जे सरकार की, जो उसमें से बैंक收視 Hebrew किया गया है, कि उसी बैंक में पैसा रखा जाना मैं था, लेकिन आपने उसको ऐसे बैंक में डाल दिया जो बैंक की बन हो गया तो उस पैसे का क्या स्टेटस है काम कैसे हो गई तो इस तरह की जो सारी चीजे है ऐसा लगता है कि सरकार नाम की कोई चीज परदेश के अंदर नहीं है पर शाशन के जो अधिकारी बैठे हुए है किसी भ साथगी है कि इनके बादों पर बार बार एतवार कर लेते हैं लेकिन ध्यान रखना चाहिए कि चुनी हुई सरकारें जो है प्रजात अंतर में वह बचनवद होती है जंता के प्रती जब आप इस प्रदेश की जंता के साथ नयाय नहीं कर पा रहे हैं और ऐसे आंकड़ों क उसे पर दिशाही निकायों के चुनाब आ जाएगे उसके बाद भिधान सावा के चुनाब आ जाएगे नहीं समझता हूं के यह पूरा दिशाहीन और दशा कीन बजट है इससे प्रदेश को कोई लाब होने वाला पर देश के पास पहले ही जो फंड इंड आये पड़ी है जब आप उसके साथ नहीं नगाए कर रहे और वो सरकार जो रोज जो है उदार के कैसे पर कामकर है बोहारा चला रहे हैं तो अगर ढ्रातल पर चीजी नहीं हुतरेंगी तो मैं समझता हूं कि ऐसे में तो सरकार को जो है इनको स्टीफा दे करके दोबारा चुराव करा लेने जाएं कि भाईया हमसे नहीं हो रहा है हम लोग ये छोड़ रहे हैं किसी दूसरे को मुखका दीजिए जो की परदेश को आगे ले जा सके ये मेरा सरकार पर आरूप है और इस तरह की सरकार पहले नहीं देखी गई कि जो कोई भी कारे को धरातल पर उटारने में इतनी बुरी तरह से नाकाम नहीं ही